कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि नमस्कार दोस्तों आप सभी का ये वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत हैं पिछले वीडियो में हम दोग देखा था यहां फिचले वीडियो में यूज़ी यहां पर एक हैं तो अगर आप करने हैं तो लुट कुष्छा है तो go to the server and your services tab यहाँ पर FTP करके option है तो FTP service मुझे on करनी है यहाँ पर मुझे एक user create करना है तो कुछ username देना पड़ेगा then along with the password and यहाँ परमिशन है write read delete rename and list यह जो परमिशन्स आपको दी है यह आप पर्टिकुलर यूजर से restrict कर सकते हैं particular services ही उसको enable कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते कि यह files यहाँ पर available है on this server तो यहाँ यहाँ पर यूजर एड करते हैं तो यह यूजर add किया है all the services जो available है उसके लिए तो अभी मुझे एक PC से यह सब services access करनी हैं तो यह सभी services यहाँ पर add हो चुकी हैं तो इसे करते हैं close and कोई भी एक machine लेते हैं उसका command pro में जाके हम लोग पहले वो machine अपने server से connected है कि नहीं वो देखते हैं तो server को ping करते हैं yes we are getting reply मतलब हम लोग connected है topology correct है यहाँ पर अभी मुझे type करनी है command ftp then अपने server का IP address तो मुझे पूछेगा username तो मुझे यूजर नेम डाला है आप कोई भी यूजर नेम डाल सकते हैं जो डीफॉर्ट आता है वो डाल सकते हैं या फिर जो आपने नया user डाला है वो उसके लिए वो यूजर नेम एड कर सकते हैं तो मैंने password डाला पीपी 123 तो येस नाओ आएकन अक्सेस FTP प्रोटोकॉल अभी यहाँ पे एन नमबर आफ कमांड्स आर अवेलेबल यू कैन एक्स्प्लोर लाट अव तिंग्स विद यूर ओन विद ती हेल्प आप्शन तो यहाँ पे इतने सारे कमांड्स अवेलेबल है तो मुझे कोई भी कमांड यूज़ कर ना है जो वर्च वाइलस यहां ऑन यूज़ कर सकता हूं फिलाल के लिए मैं लिश्ड करना चाता हूं तो दियार कमांड में यूज़ करना हूं तो इतने सारे options इतने सारे files मुझे list मिला हैं I can experiment with all these files So this is how you can implement FTP protocol Don't forget to subscribe and press bell icon for new updated videos Like and share videos with your friends